महोदै यद्पी योजना के अंतिम रूप पर यह अपचारिक बहस अब हो रही है हमने योजना के प्रारूत के बारे में काफी बेवरेवार विचार किया था एक मानिय सदस ने कहा है कि योजना से ऐसा नहीं लगता कि कामों को निप्टाने में तत्परता जरूरी है मैं समझती हूँ कि योजना के प्रारूप और उसके अंतिम रूप में यही अंतर है अंतिम रूप में हमने तत्पा लिखता पर जोर दिया है जिसका परमान यह है कि उसमें आज की परमुक समस्चाओं की पहचान की गई है जैसे बिरवजगारी या छेत्रिय आसंतुलन अथवा अन्य ऐसी ही बाते इन में से कुछ समस्चाओं के समाधान में कोई भिलम नहीं होना चाहिए और उन्हें तत्काल दिवड निश्चय के साथ हल किया जाना चाहिए लेकिन कुछ प्रस्थितिया ऐसी होती है जिन में हमें काम करना होता है कुछ मानने तरीके हुआ करते हैं इन में से एक है लोकतंत्री प्रक्रिया बहुत से लोग चाहते हैं कि हम कई काम एक साथ करे और इन में से कुछ के बारे में हम सहमत भी हैं कि वे सही काम हैं लेकिन हम लोकतंत्री प्रक्रिया के प्रति वचन बद्ध है हम जनता की राय से काम करने के लिए प्रति बद्ध है हमें अधिका अधिक जनता और पाटियों को अपने साथ लेकर आगे बढ़ना है मैं समझती हूँ कि अगर इस से हमारी गती कुछ धीमी भी रहती है तो भी हमारी प्रक्रिया को बल मिलता है और हम जो भी काम हाथ में लेते हैं उसे बल मिलता है दूसरा तरीका मिश्रित अर्थ विवस्था का है जिससे सायद कुछ लोग सहमत नहीं है लेकिन जिसे हमने अपने लिए निर्धारित किया है ऐसी अर्थ विवस्था की अनेक तूटियां भी होती है लेकिन हमारे देश में आज जो प्रस्थिती है उसमें हमारी सरकार, हमारे पुरुवर्तियों और आज के सहयोगियों ने यह अनभव किया कि हमें इस तरीके को अपना कर चलना चाहिए मिश्रित अर्थ विस्था का अर्थ मेरी समझ से यह नहीं है कि कुछ समरिद परिवारों को इसका लाब मिलता रहे क्रिसिया लगु उद्धोग जैसे अनेक छेत्र कमजोर वर्गों के लाब के लिए नीजी छेत्र में रखे गए हैं और हमारी मिश्रित अर्थ विस्था के अंतरगत अपने लिए लोगों को अनेक काजक्रम अपने हाथ में लेने के अलावा उनमें अपने लिए काम करना चाहिए मुझे मालुम है कि स्वधिन्ता के तुरंत बाद जो इस्थिती उत्पन हुई थी उसका कुछ परिवारों, गुरुपों, वेमसाई घरानों ने नीजी स्वार्थ के लिए लाब उठाया